Few Minutes Movies presenting The Last Witch Hunter 2015। कहानी की शुरुआत में हमें 800 साल पहले का टाइम दिखाया जाता है, जहां पूरी अर्थ पर ब्लैक मैजिक नाम की बीमारी फैल रही थी, जिसकी वजह से पूरी अर्थ पर से इंसानों का खात्मा हो रहा था। असल में ये बीमारी एक विच क्वीन फैला रही थी, क्योंकि वो जमीन पर से इंसानों को खत्म करके विचेस की दुनिया बनाना चाहती थी। फिर उसे रोकने के लिए कुछ सोल्जर्स, जिन्हें उस टाइम नाइट्स कहा जाता था, वो उस विच क्वीन के केव में पहुंच जाते हैं। लेकिन वो विच क्वीन काफी खतरनाक और पावरफुल थी, इसी वजह से वो सारे नाइट्स को मार डालती है। लेकिन उन सभी नाइट्स के बीच में एक बहादुर नाइट भी होता है और उसका नाम होता है कोल्डर। कोल्डर विच क्वीन के सारे गार्ड्स को मार के आगे बढ़ता है और विच क्वीन के सीने में अपनी सॉर्ड घुसा देता है, जिससे वो विच क्वीन कमजोर पड़ जाती है और बस मरने ही वाली होती है। लेकिन वो विच क्वीन कोल्डर के दिल को पकड़ के उसे कर्ज देती है कि वो हमेशा के लिए इमॉर्टल हो जाएगा, यानी कभी भी उसकी मौत नहीं होगी। वैसे तो इमॉर्टल होना किसी किस्म का कर्ज नहीं है, लेकिन कोल्डर के लिए इमॉर्टल होना किसी कर्ज से कम नहीं था, क्योंकि विच क्वीन को पता था कि उसने जो बीमारी फैलाई थी उससे कोल्डर की पूरी फैमिली मारी गई थी, इसीलिए कोल्डर के जीने का कोई मकसद नहीं था, वो जीना नहीं चाहता था, वो भी अपनी फैमिली के साथ मरना चाहता था। और दोस्तों इसके बाद सीन शिफ्ट होकर आता है प्रेजेंट टाइम में, जहां हम देखते हैं कि 800 साल गुजर गए हैं और यहीं पर हमें दिखाया जाता है कोल्डर जो अपने कर्ज की वजह से अभी भी जिंदा है, लेकिन टाइम के साथ साथ उसका पहनना ओढ़ना उठना बैठना सब कुछ बदल गया था। यहीं पर हम देखते हैं कि कोल्डर कहीं जा रहा होता है, लेकिन अचानक से मौसम खराब होने लगता है। तब उस बदलते मौसम को देखकर कोल्डर को शक होने लगता है कि किसी ने ब्लैक मैजिक करके मौसम को चेंज किया होता है। तो इसीलिए कोल्डर चेक करने लगता है कि आखिर वो कौन है जो प्लेन में बैठ कर ब्लैक मैजिक कर रहा है, जहाँ पर उसे इस प्लेन में एक यंग विच मिल जाती है। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि बहुत साल पहले इंसानों और विचेस में ये बात तय हुई थी कि, कि विचेस अपना असल रूप बदल कर इंसानों के दरमियान रह सकती हैं, लेकिन बदले में वो किसी इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाएंगी। तो जनाब अब बात यह है कि अगर बात तय हो जाती है और रूल्स बन जाते हैं तो सबका फर्ज होता है कि उन्हें फॉलो करना, लेकिन जाहिर है कि हर कोई रूल को फॉलो नहीं करता। और यहाँ पर भी कुछ विचेस रूल्स को फॉलो नहीं करती और रूल्स को ना फॉलो करने वाली विचेस को पकड़ कर कैद करना कोल्डर का काम था। और कोल्डर एक एक्शन सॉर्ड नामी ग्रुप के लिए काम करता था, जिनका काम था बुरी विचेस को पकड़कर कैद करना। अब कोल्डर उस यंग विच के पास आकर बैठ जाता है, जहाँ पर उस यंग विच के पास वेदर चेंजिंग स्टोन्स होते हैं, जिसकी पावर इतनी थी कि विच को भी उसका अंदाजा नहीं था। और अब यहाँ कोल्डर उन दोनों स्टोन्स की पावर को यहाँ कंट्रोल करता है। तब वो विच कोल्डर से पूछती है कि क्या तुम मुझे इसके लिए भी कैद कर लोगे, जिस पर कोल्डर कहता है कि नहीं, ये तुमने जानबूझकर नहीं किया। अब कोल्डर उन दोनों स्टोन्स को साथ लेकर चला जाता है और कोल्डर अपने इस नाम की वजह से लास्ट विच हंटर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट सीन में कोल्डर के पास एक आदमी मिलने आता है जिसका नाम होता है डॉलन 36। असल में डॉलन उस एक्शन शॉट ग्रुप का लीडर होता है जिसके लिए कोल्डर काम करता है। डॉलन 36 असल में एक प्रीस्ट भी होता है। डॉलन 36 नाम का मतलब था कि कोल्डर आज तक डॉलन जैसे 35 प्रीस्ट के साथ काम कर चुका था, इसीलिए ये है डॉलन 36। यहाँ पर डॉलन कोल्डर को बताता है कि कल मैं रिटायर हो जाऊंगा। ये सुनकर कोल्डर डॉलन को एक कीमती पेन गिफ्ट करता है। अभी तक जितने भी डॉलन आए थे वो सभी विच हंटर यानी कोल्डर के साथ मिलकर विचेस को पकड़ने का काम करते थे। नेक्स्ट डे कोल्डर के पास कॉल आती है कि डॉलन 36 की तो मौत हो गई है। तब ये सुनकर कोल्डर को काफी शक होने लगता है। जहां अब कोल्डर की मुलाकात डॉलन 37 से होती है, क्योंकि डॉलन 36 की मौत हो गई थी इसलिए नया डॉलन 37 आया था और इसे डॉलन 36 ने ही विच हंटर यानी कोल्डर के साथ काम करने के लिए चूज किया था। इसके बाद ये दोनों यानी डॉलन 37 और कोल्डर डॉलन 37 के घर जाते हैं। यहाँ जाकर वो पूरे घर को चेक करने लगते हैं कि कहीं ब्लैक मैजिक तो नहीं हुआ। वहाँ पर उन्हें ब्लैक मैजिक का कोई सबूत नहीं मिलता, लेकिन डॉलन 37 को यहाँ पर कुछ मरी हुई मक्खियाँ मिलती हैं जो कि ब्लैक मैजिक की तरफ इशारा कर रही थी। तब ये देखकर कोल्डर उन मक्खियों पर कुछ मैजिकल डस्ट छिड़क देता है, जिसकी वजह से उस घर पर किया हुआ ब्लैक मैजिक टूट जाता है, जिससे वो पूरा घर अपनी असली हालत में आ जाता है। जहाँ पर असली हालत में आने के बाद सारी चीजें टूटी हुई थी और असल में इन सारी चीजों को छुपाने के लिए किसी ने यहाँ पर ब्लैक मैजिक किया था। तब ये देखकर कोल्डर घबरा जाता है और थोड़ा कंफ्यूज भी होता है क्योंकि जैसे सिंबल्स उस घर में बने हुए थे, विच क्वीन अपने टाइम में ये सब कुछ किया करती थी। साथ ही साथ इस घर में वो पेन भी मिसिंग होता है जो कोल्डर ने डॉलन 36 को गिफ्ट किया था। कोल्डर समझ आता है कि आखिर ये ब्लैक मैजिक किसने किया है, इसीलिए कोल्डर और डॉलन 37 उस विच के घर जाते हैं, जहां जाकर हमें पता चलता है कि वो विच मेल था जो एक बच्चे का रूप लेकर उन दोनों से मिलता है। लेकिन कोल्डर उसे देखकर समझ आता है कि ये कोई मेल विच है। तब कोल्डर एक नाइफ लेकर उसकी टांग पर स्टैब करता है, जिससे वो मेल विच अपनी असली हालत में वापस आ जाता है। और बाद में जब कोल्डर उसके घर को चेक करता है तो उसे वो पेन भी वहां मिल जाता है जो उसने डॉलन 36 को दिया था। उस पेन को देखकर कोल्डर को कंफर्म हो जाता है कि डॉलन 36 को इसी विच ने मारा है। फिर कोल्डर उस विच को पकड़कर एक्शन शॉट की जेल में डाल देता है। कोल्डर को इस बात की समझ आ जाती है कि इसके पीछे जरूर किसी का कोई बड़ा मकसद है। इसके बाद कोल्डर को अपने उस पेन में से एक मरी हुई मक्खी मिलती है जो कि आज से 800 साल पहले उस ब्लैक मैजिक नामी बीमारी की तरफ इशारा कर रही थी। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ब्लैक मैजिक की वजह से कोई मरता नहीं, बल्कि जिसको भी ये बीमारी होती है वो कोमा में चले जाते हैं और तब तक होश में नहीं आते जब तक इस बीमारी को फैलाने वाला मरता नहीं। तब ये जानने के बाद कोल्डर सीधा डॉलन 36 की बॉडी के पास जाता है, क्योंकि डॉलन 36 पर भी उस ब्लैक मैजिक का असर किया गया था, यानी डॉलन 36 अभी मरे नहीं थे बल्कि अभी जिंदा थे और बस उस बीमारी की वजह से कोमा में थे और ब्लैक मैजिक को मारने वाले के बाद ही वो होश में आएंगे। अब ब्लैक डिसीज बनाने वाले को 3 दिन में ढूंढ कर मारना होगा, क्योंकि अगर ऐसा ना किया गया तो डॉलन 36 की मौत हो जाएगी।
तो कोल्डर उस विच को ढूंढने के लिए क्लूज ढूंढने लगता है, लेकिन तभी उसे डॉलन थर्टी सिक्स का बोला गया एक क्लू याद आता है कि जब तुम मरने वाले थे तुम उस टाइम को याद करना। और कोल्डर को मारने वाला टाइम तो वही था जब विच क्वीन ने उसे कर्ज दिया था, इसीलिए कोल्डर उस टाइम को याद करने लगता है जब विच क्वीन ने उसे कर्ज दिया था। लेकिन इतना याद करने के बावजूद भी कोल्डर को कुछ भी याद नहीं आता, इसीलिए वो अपनी मेमोरी को रिफ्रेश करने के लिए एक विच बार में जाता है ताकि वहाँ पर वो अपनी मेमोरी को रिफ्रेश कर सके, जिससे कि उसे अपनी फ्लैश बैक की मेमोरीज याद आ सके। अब कोल्डर को सब कुछ याद करने में इसलिए भी प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि उस इंसिडेंट को हुए आठ सौ साल हो गए थे और इसीलिए उसे अपने पास्ट का कोई भी टाइम याद नहीं था। तब कोल्डर उस बार में काम करने वाली एक विच को अपनी मेमोरी रिफ्रेश करने वाला एक ड्रिंक सर्व करने को कहता है, लेकिन वो विच ऐसा करने से मना कर देती है क्योंकि कोल्डर एक विच हंटर था। लेकिन कोल्डर के बार बार फोर्स करने पर वो विच क्वीन जिसका नाम क्लॉरी था वो मान जाती है, जहां वो कोल्डर को एक मेमोरी पोशन बनाकर देती है। तो कोल्डर जैसे ही वो मेमोरी पोशन लेता है वैसे ही वो अपने फ्लैश बैक में चला जाता है, यानी उस टाइम में जहां उस विच क्वीन ने उसे कर्ज दिया था। अभी जब कोल्डर उन यादों को देख रहा था तो तभी वहाँ पर बेलियल नाम का एक मेल विच आता है और वो आते ही कोल्डर पर अटैक कर देता है। लेकिन इस टाइम कोल्डर कुछ भी नहीं कर पाता क्योंकि उसने वो मेमोरी पोशन लिया था जिसकी वजह से अभी उसकी बॉडी कमजोर थी, जहां वो मेल विच बेलियल उस पूरे बार को भी आग लगा देता है ताकि कोल्डर आकर यहाँ पर वो मेमोरी पोशन दोबारा यूज ना कर सके। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि कोल्डर इमॉर्टल था, वो विच क्वीन उसे मार नहीं पाता, लेकिन वो मेल विच बेलियल उस फीमेल विच क्लोरी को अपने साथ ले जाता है। लेकिन जब कोल्डर होश में आता है तो उसके हाथ में बेलियल के कपड़े का एक टुकड़ा था और उस कपड़े पर लाल मट्टी लगी हुई थी, जिससे कोल्डर समझ आता है कि इस टाइम वो कहाँ पर रुका हुआ है। और कुछ ही देर बाद कोल्डर वहाँ पर पहुँच जाता है जहाँ वो क्लोरी को उसके कैद से बचाकर अपने साथ ले जाता है, क्योंकि क्लोरी की जान को भी खतरा था। वजह ये थी कि उसने कोल्डर को वो मेमोरी पोशन जो दिया था, इसलिए कोल्डर क्लोरी को दोबारा वो मेमोरी पोशन बनाने को कहता है, जिस पर क्लोरी कहती है कि नहीं, अब वो मेमोरी पोशन दोबारा नहीं बना सकती क्योंकि मेमोरी पोशन को बनाने वाले सारे प्लांट्स उस बार में ही जल गए थे। लेकिन हाँ, मेरी एक फ्रेंड ऐसी है कि जो उन्हीं प्लांट को उगाती है, उसके पास उन प्लांट्स की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी, इसीलिए अब ये दोनों उसके घर जाते हैं, जहां पहुंचकर वो देखते हैं कि उस विच क्वीन को तो पहले ही बेलियल ने मार दिया है और वो उन सभी प्लांट्स को लेकर अपने साथ ले गया है। तभी यहाँ पर क्लोरी कोल्डर को कहती है कि अब हमें वो प्लांट्स एक ही विच से मिल सकते हैं और अब ये दोनों उस विच के पास जाकर उससे प्लांट्स मांगते हैं, लेकिन वो विच कोल्डर पर मैजिक कर देती है, जिससे कोल्डर अपने फ्लैश बैक की मेमोरीज में खो जाता है। यहाँ पर कोल्डर अपनी वाइफ को और अपनी बेटी के साथ होता है। अब यहाँ पर कोल्डर अपनी यादों में बसा होता है, लेकिन उसे अपनी यादों में क्लोरी दिखाई देती है। असल में क्लोरी के पास ये पावर थी कि वो किसी भी ड्रीम्स में जा सकती है, यानी कि वो एक ड्रीम वॉकर थी। यहाँ पर वो कोल्डर को उसके मेमोरीज से उसके ड्रीम से बाहर निकालती है, लेकिन जब कोल्डर वापस से अपने सेंस में आता है तो वो उस दूसरी विच की सारी पावर्स को खींच लेता है। इसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। अब क्योंकि कोल्डर को पता चल गया था कि क्लोरी एक ड्रीम वॉकर है, इसीलिए वो ग्लोरी को अपनी पुरानी यादों में जाने को कहता है ताकि वो अपनी फ्लैश बैक की मेमोरीज को देख सके। ग्लोरी उसकी बात मान लेती है और जब ये दोनों कोल्डर की याद में जाते हैं कि जब विच क्वीन ने कोल्डर के हार्ट को पकड़ के उसे इमॉर्टल होने का कर्ज दिया था, उसके बाद वो आधी विच क्वीन जल गई थी। वो पहला डॉलन उस विच के हार्ट को निकालकर विच को पूरी तरह से मारने के लिए उसके हार्ट को काटने वाला होता है, लेकिन वो देखता है कि उसके ऐसा करने से कोल्डर को भी दर्द हो रहा है। तब ये देखकर पहला डॉलन समझ आता है कि इस हार्ट को खत्म करने के बाद कोल्डर भी मर जाएगा, इसीलिए डॉलन विच के उस हार्ट को डिस्ट्रॉय नहीं करता बल्कि वो उसे अपने साथ ले जाता है। और अब मेमोरी से वापस आने के बाद कोल्डर को सारी बात समझ आ जाती है कि उस दिन बेलियल विच क्वीन के हार्ट को पाने के लिए डॉलन 36 के पास आया था और उन्हें मारने के बाद विच क्वीन के वो हार्ट चुरा कर वो अपने साथ ले गया। असल में वो विच क्वीन को जिंदा करने की कोशिश कर रहा था। इसके बाद कोल्डर और डॉलन 37 बेलियल को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। फिर नेक्स्ट सीन में हमें बेलियल दिखाया जाता है जो विच क्वीन को जिंदा करने के प्रोसेस स्टार्ट कर देता है, जिसमें वो उस मेल विच यानी सेलर को सेक्रीफाइस करने वाला था, लेकिन तभी वहाँ पर कोल्डर भी आ जाता है, मगर उसके वहाँ आने से पहले ही बेलियल ने विच क्वीन को जिंदा कर दिया था। तब ये देखकर कोल्डर बेलियल को मार डालता है और जब वो विच क्वीन को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन अब विच क्वीन कोल्डर के हार्ट को टच करके उससे इमॉर्टल होने का वो कर्स वापस ले लेती है, जिसकी वजह से कोल्डर अब काफी इंजर्ड हो जाता है, लेकिन वो वहाँ से बचकर निकल जाता है। वो वापस आकर देखता है कि डॉलन 36 जिंदा हो गए हैं, क्योंकि इस बार ब्लैक डिसीज को फैलाने वाला बेलियल था जिसको कोल्डर ने मार दिया था, इसीलिए अब डॉलन 36 अब वापस से होश में आ जाते हैं। अब यहाँ पर डॉलन 36 कोल्डर को बताता है कि अभी विच क्वीन कमजोर होगी क्योंकि अभी अभी वो जिंदा हुई है। अब वो सारी विचेस को अपने साथ जोड़ने की कोशिश करेगी जिससे वो ज्यादा खतरनाक और पावरफुल हो सके, ताकि बाद में वो इंसानों को खत्म कर दे। दोस्तों मूवी के लास्ट सीन्स में हमें कोल्डर और विच क्वीन के बीच में जबरदस्त लड़ाई देखने को मिलती है, लेकिन तभी अचानक से डॉलन 37 ग्लोरी पर गन पॉइंट कर देता है, क्योंकि आज से तकरीबन 30 साल पहले ग्लोरी ने डॉलन 37 के पेरेंट्स को पकड़वाया था, क्योंकि वो दोनों बुरे विचेस थे। कोल्डर अपने सॉर्ड से विच क्वीन के सीने को स्टैब करता है, जिससे विच क्वीन वहीं पर मारी जाती है, जहां कोल्डर उसे बुरी तरह से खत्म करने के लिए उसके हार्ट को भी डिस्ट्रॉय करने वाला होता है, लेकिन तभी ग्लोरी उसे ऐसा करने से रोक लेती है। वो कहती है कि अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम भी मारे जाओगे और फिर इंसानों को विचेस से बचाने के लिए कोई भी नहीं होगा। अब ऐसा सुनकर कोल्डर सोचने लगता है कि उसकी वाइफ और बेटी भी यही चाहती थी कि अभी उसके मरने का टाइम नहीं है, अभी वो इंसानों को बचाए और बुरी विचेस को उनके बुरे कामों की सजा दे। इसलिए कोल्डर उस हार्ट को डिस्ट्रॉय नहीं करता, बल्कि वो उसे अपने घर में ले जाकर एक सेफ जगह पर छुपा देता है। और फिर इसी सीन के साथ ये मूवी यहीं पर दी एंड हो जाती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।